Hello, great good morning to all. अभी हम political science international relation year 2006, ठीक है, UPSC optional सब्जेक्ट का क्वेश्चन नंबर वन देखने का प्रयास करेंगे। यह पेपर टू का है question. Already paper one already हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ पेपर टू है। क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें से किन्हीं चार प्रश्नों में हमें तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं, 200 शब्दों की शब्द सीमा को ध्यान में रखते हुए। तो comment on any three of the following, ठीक है, in about 200 words each. Question number one A है, international politics like all politics is a struggle for power. Comment. देखो क्वेश्चन नंबर वन ए में पूछा जा रहा है कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो सभी राजनीति की तरह सत्ता और शक्ति का ही संघर्ष है। और स्वाभाविक से बात है, कुछ जो रियलिस्ट पर्सपेक्टिव के थिंकर्स होते हैं, स्कॉलर, वो इस बात से सहमत है। उनको लगता है कि राजनीति सिर्फ शक्ति के लिए ही किया जाता है, ठीक है। और इसका एक बहुत ही सुंदर अगर आप उदाहरण एग्जाम्पल के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे तो आप पाएंगे कि जो शीत युद्ध का जो दौर था, ठीक है, वो वर्ल्ड सुप्रीमेसी को ही लेकर था ना। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और जियोपॉलिटिक्स में कौन सुपर पावर होगा, इसको लेकर जो है शीत युद्ध चला अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में। अभी भी एक प्रकार से शीत युद्ध चल रहा है, अभी भी शीत युद्ध खत्म नहीं हुआ, भले रसिया का डिसइंटीग्रेशन हो गया, लेकिन अभी भी अमेरिका यूएस रशिया को ही जो है यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन के बाद रसिया को ही फर्स्ट एनिमी मानता है, और अमेरिका का शीत युद्ध दूसरा देश चाइना के साथ भी चल रहा है। तो जियोपॉलिटिक्स में ये चीज़ें होती रहती है और सत्ता और शक्ति के लिए ही हमेशा संघर्ष होते रहता है। क्वेश्चन नंबर वन भी देख ली, input output function of political system. देखो input output function of David Easton का है, ठीक है, क्या क्या इनपुट है और क्या क्या आउटपुट है राजनीतिक सिस्टम में, इसके बारे में लिखना है। वन सी देखिए कि a well established system of collective security is a guarantee of world peace, explain. देखो इसमें एक जो टर्म है कलेक्टिव सिक्योरिटी, ठीक है, तो इसमें बोला जा रहा है कि अगर एक पूरी तरह से अच्छे से जो है इस्टेब्लिश्ड सिस्टम को बनाया जाए, एक ऐसी व्यवस्था स्थापित की जाए, ठीक है, जो कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात करता हो, जिससे कि विश्व में शांति की स्थापना की जा सकती है, शांति जो है बनाया रखा जा सकता है। तो इसमें जो है कलेक्टिव सिक्योरिटी का मतलब क्या है, जैसे नाटो जैसे संगठन बना, सब लोग जो है मिलकर एक साथ आए और उन्होंने कहा कि अगर किसी भी देश के ऊपर अगर आक्रमण होता है या अटैक होता है तो सभी देशों को ऊपर अटैक माना जाएगा और सभी देश फिर मिलकर जो है उसका रिटेलिएशन करेंगे। बात समझ में आया? तो ये वेल इस्टेब्लिश्ड कलेक्टिव सिक्योरिटी बनाने की बात करें कि सब मिलकर एक ऐसी व्यवस्था को स्थापित करो जिससे कि सब मिलकर एक दूसरे को सिक्योर करेंगे, सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, और किसी पे भी अटैक होगा तो सभी पे अटैक माना जाएगा। और समूह में शक्ति होती है, आप लोगों ने कहानी में भी पढ़ा होगा कि एक पिता था, उसके चार बेटे थे, आपस में लड़ते रहते थे। पिता ने बोला जाओ सब एक एक लकड़ी लेके आओ, सबको बोला इस लकड़ी को एक एक करके तोड़ दो, सबने एक एक लकड़ी को तोड़ दिया। हम्म फिर एक गट्ठर मंगवाया, बोला अब इसे तोड़ो, तो किसी ने तोड़ नहीं पाया। तो एकता में बल है, सभी जानते हैं, और जब सभी एकजुट रहेंगे तो स्वाभाविक सी बात है ये शांति अधिक रहेगी, आपस में मनमुटाव भी होंगे तो उसे जो है पीसफुली जो है सॉर्ट आउट किया जा सकता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर सी हो गया। अब क्वेश्चन नंबर डी देख लो, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात कही जा रही है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है क्या, ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई, इसके रोल क्या है, फंक्शंस क्या है, ठीक है, इन सभी चीज़ों के बारे में, इसका हेडक्वार्टर क्या है, ठीक है, इन सभी चीज़ों के बारे में आप जो है उत्तर लिखते हुए आप लिखेंगे। तो आशा करता हूँ सारे के सारे प्रश्न आपको समझ में आ गए होंगे। ठीक है, बहुत ही कह सकते हो कि आ, उतना हार्ड भी नहीं है, उतना इजी भी नहीं है, मॉडरेट पेपर आप कह सकते हो। या upsc civilservices पेपर टू का जो है ये क्वेश्चन नंबर वन था। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन सेकेंड, थर्ड और फोर्थ भी देखेंगे। ठीक है, is that clear? So that's all, thank you, have a great day.